जय श्री कृष्ण। आज जानकारी लेकर आए हैं कुछ महत्वपूर्ण वस्तुओं के ऊपर जो कि कुछ साधक पूछ रहे थे। सबसे पहले हम बात करते हैं शालिग्राम की। शालिग्राम के विषय में साधक पूछ रहे थे कि शालिग्राम जो है आप उसके विषय में हमें बताइएगा। देखिए, शालिग्राम का पूजन जो लोग घर में करना चाहते हैं, शालिग्राम ऐसा पत्थर के जैसे आता है, पूरा ये गोल रहता है। इसे जब खोलते हैं तो इसके अंदर सुदर्शन चक्र जैसी आकृतियां होती हैं। जैसे अभी देख रहे हैं ना, इसमें आकृति दिख रही है आपको, ऐसे सुदर्शन चक्र जैसी आकृतियां होती है शालिग्राम में। और शालिग्राम जो होता है इसका पूजन बहुत सारे लोग माँ तुलसी के पास में रख कर भी करते हैं, कुछ लोग अपने पूजा स्थल पर रख कर करते हैं। तो शालिग्राम जो होता है, देखिए आपको दिखा रहे हैं, ये खुला, ये देखिए इसके अंदर सोने के जैसे कुछ कुछ कण भी दिखते हैं चमकते हुए। ये तो ऐसा मतलब सोने के रंग जैसे, ऐसा नहीं कि सोना ही हो, सोने के रंग जैसा दिखता है, अंदर सुदर्शन चक्र जैसा निकलता है। तो शालिग्राम जो साधक चाहते थे कि शालिग्राम उनको चाहिए, शालिग्राम बहुत दिन से हमने बुलवाए नहीं थे, पर ये शालिग्राम अभी आए हैं। शालिग्राम जो अपने पास आते हैं ये वहीं से आते हैं जहाँ के शालिग्राम का महत्व होता है। जगह का नाम हम नहीं बता रहे हैं, पर आप लोग जानते हैं कि शालिग्राम कहाँ के होना चाहिए, वहीं के शालिग्राम है, इसलिए हमारे पास हमेशा उपलब्ध नहीं होते हैं। अब ये शालिग्राम जो हैं ये इक्कीस सौ रुपये का एक शालिग्राम, ये इसकी दक्षिणा राशि है। जो भी सा, साधक चाहते हैं वो ले सकते हैं। छोटे छोटे शालिग्राम भी आते हैं, बहुत छोटे छोटे भी आते हैं, लेकिन इसका आकार उनसे बहुत बड़ा है। ऐसे शालिग्राम भी आते हैं जो खुलते नहीं हैं, क्योंकि बहुत छोटे होते हैं तो उन्हें टूट ना जाएं, छोटे छोटे टुकड़े ना हो जाएं, इसलिए वो खुलते नहीं हैं। पर ये खुले हुए हैं, यानी कि खोल कर इनके आप दर्शन कर सकते हो, पूजन कर सकते हो, खोल कर रख सकते हो, और चाहे तो इसको बंद भी कर सकते हो। तो ये है शालिग्राम। जो साधक शालिग्राम लेना चाह रहे थे वो शालिग्राम ले सकते हैं, शालिग्राम आ गए हैं। अब बात करते हैं बिल्ली की जेर के ऊपर। बिल्ली की जेर हमेशा उपलब्ध नहीं होती है। बिल्ली की जेर के ऊपर हम कभी कभार ही बोलते हैं, जब उपलब्ध होती है तब हम आपको उपलब्ध कराते हैं। बिल्ली की जेर जो है ये ओरिजिनल बिल्ली की जेर ही है। इसके अंदर देख सकते हैं आपकी रेजिन के अंदर इसको कर दिया गया जिससे कि ख़राब ना हो, क्योंकि बिल्ली की जेर जो होती है पुराने ज़माने से आपने सुना होगा, दादा परदादा के ज़माने से आपने सुना होगा, कभी गांव में आप जाते होंगे तो कभी आपने सुना होगा कि भाई जिनके घर में बिल्ली की नाल होती है उनके घर में बहुत संपत्ति में वृद्धि होती है और बहुत धनवान होते हैं। तो आपने कई बार सुना होगा ऐसे लोगों के विषय में कि भाई उनके घर में बिल्ली की नाल रखी हुई है, बिल्ली की जेर रखी हुई है। खास करके महिलाओं को इन बातों पे बहुत आकर्षण होता है तो वो इन चीज़ों के विषय में बहुत ध्यान से बात करती है। जब हम छोटे थे तब हमारे को भी गांव में सुनने को मिलता था कि भाई ये चीज़ रखने से बहुत धन आता है, पर लोगों को मिलती नहीं है, तो किसी के पास देखने को नहीं मिलती थी। फिर जब हम बड़े हुए तब फिर जब शहरों में हमने आए, यहाँ पर हमने जब देखा कि क्या बिल्ली की जेर उपलब्ध हो सकती है, बिल्ली की नाल भी कहते हैं, तो नहीं कहीं उपलब्ध होती। फिर पता करा कि भाई नकली भी बहुत मिलती है बाज़ार में। तो फिर जब हमने सुना लोगों से कि भाई बिल्ली की नाल का महत्व क्या है, जब साधना के क्षेत्र में आए, जब समझने लगे चीज़ों को, उसके बाद फिर ऐसे साधकों से हमारी जान पहचान हुई जिनके द्वारा बिल्ली की जेर उपलब्ध कराई जाती है, वहीं से जहाँ से ये प्राप्त होती है। और ये जो जंगली बिल्ली होती है उसी से प्राप्त होती है, घर में पाली हुई बिल्ली की नहीं है कि घर में पाली है और वहाँ से निकली हुई है, ऐसी नहीं है। ये जो जंगली बिल्ली कह सकते हो आप, जो कि आपने देखा होगा काली बिल्ली यहाँ वहाँ घूमती रहती है पूरी, आप डर जाते हो देख के, ऐसी जो घूमने वाली बिल्लियाँ होती है ये उसकी जेर है। ये घर में पाली हुई जो आजकल चलती है ना, जो विदेशों से लोग लाके पाल रहे हैं, उनकी उनकी जेर नहीं होती है। ये अपनी जो देसी काली बिल्ली होती है उसी की जेर होती है। और जेर जो होती है हमेशा उपलब्ध नहीं होती, क्योंकि जब प्राप्त कर पाते हैं साधक कि भाई जब भी वो बच्चे देती है और वो उनको प्राप्त हो पाती है तभी वो दे पाते हैं, तो तब हम आपको उपलब्ध कराते हैं। तो ये चीज़ें हैं। तो बिल्ली की जेर आपको असली ही मिलती है, इसमें कोई भी शंका वाली बात नहीं है, क्योंकि हम फालतू चीज़ें देते नहीं हैं, फालतू चीज़ें बताते भी नहीं हैं। और ये जेर हम खुद बिल्ली से प्राप्त नहीं करते हैं, बल्कि साधक जो हैं वो उपलब्ध कराते हैं, वही हम आप लोगों को उपलब्ध करा देते हैं। हम नहीं करते ये सब, ना हमारे पास बिल्ली है ना हम बिल्ली से प्राप्त करते हैं, ये साधक प्राप्त करते हैं। और आंखों देखी चीज़ होती है तभी हम उपलब्ध कराते हैं, कोई भी चीज़ जब आंखों देखी होती है तभी हम आपको उपलब्ध कराते हैं। तो इसीलिए बिल्ली की जेर को जो रेजिन में रख दिया है हमने, जिससे कि कभी ख़राब ना हो, क्योंकि बिल्ली की जेर हमने देखा कि उस पर हवा का असर होता है। अगर जैसे आपने रखा है और वहाँ पे थोड़ी सी भी अगर हवा पहुँच रही है, बारिश के दिन है, बाकी मौसम में तो नहीं होती, पर बारिश के दिन है और हवा पहुँच रही है, तो फिर उसमें क्या होता है, छोटे छोटे कीड़े लग जाते हैं, अंदर से वो खोखली हो जाती है। जब आप देखते हैं किसी दिन कि भाई ये तो अंदर से पूरे कीड़े खा गए, खोखली हो गई, ये चीज़ें होती है। तो पुराने समय में जब सुनने को आता था कि बिल्ली की जेर रखना चाहिए, तो वो देखने को नहीं मिलती थी किसी को कि बिल्ली की जेर वो रख सके या देख सके किसी के पास कि कैसी होती है। तो बिल्ली की जेर जब आप रखते हो तो इसको किसी को दिखाना नहीं होता है। इसको आपने एक बार जब रख लिया गुप्त तरीके से तो फिर किसी को दिखाई नहीं जाती कि आप रिश्तेदार को दिखाएं या किसी और को दिखाएं। इसे गुप्त रूप से अपने घर की तिजोरी में रख लिया जाता है और कभी कभार पूजन किया जाता है, वो भी दिया दिखाकर, धूप दिखाकर। इसके अलावा गुड़ और घी की जो आप धूप देते हो या आप भोग देते हो अपने घर के कंडे पर, उसमें ही प्रार्थना करनी होती है कि बिल्ली की जेर के स्वरूप में मेरे घर में जो माता लक्ष्मी का अंश स्थापित है वो भोग ग्रहण करे। अलग से कुछ नहीं करना पड़ता है, क्योंकि अपन सात्विक साधक हैं तो सात्विक तरीके से चीज़ें करते हैं। इस प्रकार से बिल्ली की जेर का पूजन बाहर से ही कर लिया जाता है, मतलब लॉकर के अंदर कुछ करने की जरूरत नहीं, बाहर से ही आप कभी कभार आप चाहें तो धूप दीप दिखा सकते हैं। महत्वपूर्ण तो होता है भोग देना, कंडे पे भोग देना महत्वपूर्ण होता है, वो देते हो आप तो शक्ति बढ़ती रहती है। तो बिल्ली की जेर सुनने को मिलती थी, फिर देखने को मिलना बहुत मुश्किल कि भाई होती कैसी है, तो फिर रखना तो बहुत और भी मुश्किल। गिनती के लोग होते हैं जिनको प्राप्त हो जाती है और वो लोग रख लेते हैं। तो इसीलिए हम उपलब्ध कराते हैं साधक साधिकाओं को जिनके भाग्य में होता है। देखो कहते हैं ना कि संसाधन बनते हैं और चीज़ें प्राप्त होती है, जिनके भाग्य में होता है बहुत कुछ उनको ही जेर प्राप्त होती है, अन्यथा व्यक्ति सोचते सोचते रह जाता है पर प्राप्त नहीं कर पाता। तो इसका संबंध जो कहते हैं ना कि प्रारब्ध और प्रारब्ध कैसे चलता है और कैसे कैसे संकेत मिलते हैं, तो ये भी एक संकेत ही है कि जेर उसी को प्राप्त होगी जिसके भाग्य में कुछ लिखा है। ये चीज़ें होती हैं। तो बिल्ली की जेर जो है वो 100% असली रेजिन में पैक करके हम उपलब्ध करा देते हैं। और जिन लोगों को बिना रेजिन के ऐसी ही चाहिए आप ऐसी भी रख सकते हो। उसको आप सिंदूर में रख के स्टील के एयर टाइट डिब्बे में या प्लास्टिक के एयर टाइट डिब्बे में लाल कपड़े से लपेट के रख सकते हो कि जहाँ कभी हवा ना लगे तो वो ख़राब नहीं होगी, ऐसा आप रख सकते हो। तो ये थी जानकारी बिल्ली की जेर के ऊपर और शालिग्राम के ऊपर कि जो भी साधक रखना चाहते हैं वो गुप्त साधना सामग्रियों में से इन सामग्रियों को प्राप्त करके अपने घर में रख सकते हैं। जय श्री कृष्णा।